नमस्कार दोस्तों, न्यूज़ इन हिंदी में आपका स्वागत है। दोस्तों, बसंत पंचमी का त्यौहार पूरे देश में बहुत खुशी के साथ मनाया जाता है। देश के विभिन्न क्षेत्रों में इस दिन मेले का आयोजन भी किया जाता है। यह माघ के महीने में शुक्ल पक्ष की पंचमी को बसंत पंचमी के नाम से जाना जाता है। इस दिन को बुद्धि और विद्या की देवी माँ सरस्वती का जन्म दिवस के रूप में मनाया जाता है। लोग इस दिन माँ सरस्वती की पूजा करते हैं और इतना ही नहीं, विद्यार्थी इस दिन अपनी किताबें यानी पाठ्य पुस्तक की सामग्री की भी पूजा करते हैं। इसीलिए आज हम आपको बसंत पंचमी शुभ के दिन शुभ मुहूर्त, पूजा की विधि और इस दिन किए जाने वाले उपायों के बारे में बताने जा रहे हैं। इस साल बसंत पंचमी 10 फरवरी को है, यानी रविवार को मनाई जाएगी। इस दिन सरस्वती की पूजा का मुहूर्त है सुबह सात बजकर पंद्रह मिनट से दोपहर के बारह बजकर बावन मिनट तक है। इसके अलावा पंचमी की तिथि 9 फरवरी शनिवार को बारह बजकर पच्चीस मिनट पर शुरू हो जाएगी। वहीं पंचमी की तिथि चौदह बजकर आठ मिनट पर समाप्त हो जाएगी। मान्यता है कि माँ सरस्वती की पूजा सर्वप्रथम भगवान श्री कृष्ण के द्वारा की गई थी। सरस्वती पूजा के लिए बसंत पंचमी का दिन सर्वश्रेष्ठ माना जाता है। इस दिन प्रातःकाल उठकर स्नान करके पीले वस्त्र का धारण करें, फिर माँ सरस्वती की पूजा, उनकी तस्वीर और उनकी मूर्ति मंदिर में स्थापित करें। मूर्ति या तस्वीर स्थापित करके कलश की स्थापना कर भगवान गणेश और नौ ग्रहों की विधिवत पूजा करें। इसके बाद ध्यानपूर्वक माँ सरस्वती की आराधना करें। माँ सरस्वती की पूजा के लिए उन्हें स्नान कराएं और फिर उनका श्रृंगार कर पुष्प, मिष्ठान और दूध आदि चीज़ों का भोग लगाएं। माँ सरस्वती के मंत्र का जाप कर उनसे विद्या का वरदान मांगे। पूजा समाप्त होने के बाद में प्रसाद का वितरण कर दें। बसंत पंचमी के दिन माँ सरस्वती की पूजा करने से विद्यार्थियों को विद्या का वरदान मिलता है और कई जगहों पर तो इस दिन शिशु को पहला अक्षर लिखना भी सिखाया जाता है, क्योंकि विद्या का आरंभ के लिए यह दिन शुभ माना जाता है। इस दिन सर्वप्रथम उठकर स्नान कर लें, माँ सरस्वती की पूजा करें, सभी देवी देवताओं और अपने गुरुजनों का आशीर्वाद जरूर प्राप्त करें। माँ सरस्वती की कृपा पाने के लिए इस दिन पीले वस्त्र का धारण अवश्य करें। माँ सरस्वती को चंदन का तिलक करें, पीले पुष्प अर्पित करें और जहाँ तक संभव हो गरीबों में विद्या से जुड़ी वस्तुओं का दान जरूर करें। माँ सरस्वती की स्तुति के बाद संगीत की आराधना करें, क्योंकि संगीत से जुड़ी चीज़ों में भी देवी सरस्वती का निवास ही माना जाता है। दोस्तों, न्यूज़ पसंद आए तो लाइक और शेयर करना ना भूलें और अगर आपने मेरा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब ज़रूर करें। नमस्कार।